जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस सेशन में। आज की सेशन में हम भारतीय अर्थव्यवस्था के Top 50 MCQs करने वाले हैं, जो आने वाली सभी परीक्षाओं में काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, अपनी परीक्षा की तैयारी पूरी कीजिए, प्रश्नों के उत्तर जानिए और याद भी रखिए ताकि परीक्षा में आपसे एक भी प्रश्न ना छूटे। चलिए देर न करते हुए हमारी सेशन को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री उद्देश्यों के लिए मानक मानचित्र प्रक्षेपण है? अर्थात समुद्री मार्ग दिखाने के लिए कौन सा एक उपयुक्त मानक है? ठीक है, किसको मानक माना गया है दिए दिए गए विकल्पों में से? तो इसका उत्तर तो अभी तक आपने दे ही दिया होगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर रहेगा कि समुद्री उद्देश्यों के लिए या समुद्री मार्ग दिखाने के लिए उपयुक्त मानक जो है वो मर्केटर प्रक्षेपण को माना जाता है। ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर रहेगा, मर्केटर प्रक्षेपण को माना जाता है। इसकी खोज जो है वो जेरार्ड्स मर्केटर ने किया था। ठीक है, इसकी खोज जेरार्ड्स मर्केटर ने किया था और इन्होंने इसकी खोज जो है वो किया था आपका पंद्रह सौ उनहत्तर में, 1569 में। ठीक है, अगला प्रश्न है A P E D A, ठीक है, इसमें पी क्या है? एपेडा जिसको कहते हैं उसमें पी का मतलब क्या है पूछ रहा है। तो एपेडा में जो पी का मतलब है, दिए गए विकल्पों में सही उत्तर तो आपने अभी तक चुन लिया होगा, तो इसमें से सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन सी। ठीक है, food processed food products, P का मतलब होता है प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स। अब इसका अगर इसका पूरा नाम होता है एग्रीकल्चर, एपेडा का पूरा नाम A P E D A, agriculture and processed food products export development authority. Hindi में कहें तो कृषि और संसाधित खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण है एपेडा का पूरा नाम, जिसमें पी का जो मतलब होता है वो होता है प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन मॉडल टैक्स सम्मेलन को प्रकाशित और लगातार अद्यतन करता है जो कर समन्वय और सहयोग के संबंध में द्विपक्षीय वार्ताओं के लिए टेम्पलेट के रूप में कार्य करता है? कौन सा संगठन है जो मॉडल टैक्स सम्मेलन को प्रकाशित और लगातार अद्यतन करता है और ये क्या करता है, समन्वय और सहयोग के संबंध में द्विपक्षीय वार्ताओं के लिए भी टेम्पलेट के रूप में एक कार्य करता है? तो दिए गए विकल्पों में से हमारा सही उत्तर रहेगा ऑप्शन ए, ओ ई सी डी। ठीक है, ओ ई सी डी इसको फुल फॉर्म होता है आर्थिक सहयोग तथा विकास संगठन। ठीक है, आर्थिक सहयोग तथा विकास संगठन। इस, इसका जो स्थापना था वो हुआ था आपका 1961 में। यह एक अंतर्राज्यीय संगठन है जो 35 देश इसमें शामिल हैं। इस संगठन में कुल 35 देश शामिल होते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो दिए गए विकल्पों में से जो हमारा सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, आईएमएफ। ठीक है, विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट जो है आईएमएफ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जिसको कहते हैं, वह जारी, उसके द्वारा जारी किया जाता है। अगला प्रश्न है, आरवीएस राघवन समिति 2002 जिसमें उसमें क्या बोलते हैं इसको बनाया गया था, आरवीएस राघवन समिति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जो आरवीएस राघवन समिति है वो आपका प्रतियोगिता अधिनियम से संबंधित है। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। आरवीएस राघवन समिति प्रतियोगिता अधिनियम से संबंधित है। इस ये समिति को 2002 में बनाया गया था। ठीक है, यह किससे संबंधित है? प्रतियोगिता अधिनियम से। अगला प्रश्न है, भारत का पहला मेगा फूड पार्क कहाँ है? भारत का पहला मेगा फूड पार्क कहाँ है? तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर तो आपने अभी तक चुन ही लिया होगा। तो भारत का पहला मेगा फूड पार्क जो है वह है आपका ऑप्शन बी सही उत्तर रहेगा, हरिद्वार में है। ठीक है, भारत का पहला मेगा फूड पार्क हरिद्वार में है। अगला प्रश्न है, ओपेक के सदस्य देशों द्वारा दुनिया का कितने प्रतिशत तेल निकाला जाता है? ओपेक के सदस्य देशों द्वारा दुनिया का कितना प्रतिशत तेल निकाला जाता है? तो ओपेक के जितने भी सदस्य देश हैं उनके द्वारा दुनिया का कुल 50% तेल जो है निकाला जाता है। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। ठीक है, ओपेक का फुल फॉर्म देखें तो, तो ओपेक का फुल फॉर्म होता है आपका organisation of the petroleum exporting countries, organisation of the petroleum exporting countries. ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी आपकी 1960 में और इसमें फरवरी 2018 में, ठीक है, कब? 2018 में इसमें कुल 14 सदस्य देश थे। ठीक है, 14 देश जो है फरवरी 2018 की स्थिति में इसमें सदस्य थे। ये देश दुनिया के तेल का 50% जो है उत्पादन करते हैं। अगला प्रश्न है, आरबीआई की दूसरी अनुसूची में शामिल बैंकों को क्या कहा जाता है? आरबीआई की दूसरी अनुसूची में शामिल बैंकों को क्या कहा जाता है? तो आरबीआई की दूसरी अनुसूची में जो बैंक शामिल होते हैं उनको अनुसूचित बैंक कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? अनुसूचित बैंक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, व्यापार और बैंकिंग के क्षेत्र में सी आर ए आर क्या है? व्यापार और बैंकिंग के क्षेत्र में सी आर ए आर क्या है? तो व्यापार और बैंकिंग के क्षेत्र में जो, जो सी ए आर ए आर है, ठीक है, इसको कहा जाता है आपका capital of risk asset ratio. ठीक है, क्या कहा जाता है? Capital of risk asset ratio. इस तरीके से हमारा जो सही उत्तर रहेगा वो हो जाएगा option A, capital to risk asset ratio, माफ़ कीजिएगा। ये क्या है? एक पूंजी पर्याप्तता अनुपात है। ठीक है, ये क्या होता है? पूंजी पर्याप्तता अनुपात को पूंजी से जोखिम या फिर संपत्ति अनुपात के रूप में भी जाना जाता है। ये क्या करता है? बैंक की पूंजी के जोखिम का जो अनुपात रहता है उसको शो करता है, जो रेशियो होता है बैंक में पूंजी के अनुपात का उसको शो करता है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष भारत सरकार ने देश के बड़े आर्थिक हितों को ध्यान में रखते हुए उचित टैरिफ स्तर की सिफारिश करने के लिए एक स्वतंत्र विशेषज्ञ समिति के रूप में टैरिफ आयोग की स्थापना की? टैरिफ आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो टैरिफ आयोग की स्थापना जो है वो की गई थी उन्नीस सौ संतानवे में। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, सीडो, सीडो का पूरा नाम क्या है? सीडो का पूरा नाम क्या है? तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर रहेगा हमारा ऑप्शन ए। सीडो का जो पूरा नाम होता है वो होता है small industries development organisation. Small industries development organisation SIDO का पूरा नाम है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में क्या पूंजीवादी बाजार में व्युत्पन्न साधन नहीं है? निम्नलिखित में क्या पूंजीवादी बाजार में व्युत्पन्न साधन नहीं है? तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, लाभांश। लाभांश जो है पूंजीवादी बाजार में व्युत्पन्न साधन नहीं है। बाकी इक्विटी स्वैप, विकल्प और भविष्य ये सब क्या है, पूंजीवादी बाजार में व्युत्पन्न साधन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में क्या मुद्रास्फीति का कारण नहीं है? निम्नलिखित में क्या मुद्रास्फीति का कारण नहीं है पूछा है। तो दिए गए विकल्पों में से मुद्रास्फीति का कारण नहीं है बताना है। तो इसमें जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन बी, आय का समान वितरण। यह जो है मुद्रास्फीति का कारण नहीं है। ठीक है, आय का समान वितरण मुद्रास्फीति का कारण नहीं है। मुद्रास्फीति के प्रमुख कारण देखें तो मुद्रास्फीति का प्रमुख कारण हो सकता है पहला मांग में वृद्धि। ठीक है, मांग में वृद्धि होने से मुद्रास्फीति बढ़ती है। दूसरा लागत में वृद्धि। ठीक है, पहला क्या है मांग, दूसरा लागत, और इसके अलावा मुद्रा में गिरावट, मुद्रा में गिरावट, और एक और इसके कारण अप्रत्यक्ष कर में बढ़ोतरी। ठीक है, कर में बढ़ोतरी, अप्रत्यक्ष कर में बढ़ोतरी जो है वो मुद्रास्फीति के कारण हो सकते हैं। तो दिए गए विकल्पों में से जो मुद्रास्फीति का कारण नहीं रहेगा वो रहेगा आय का समान वितरण। अगला प्रश्न है, आर्थिक सलाहकार परिषद किसके द्वारा बनाई गई है? आर्थिक सलाहकार परिषद किसके द्वारा बनाई गई है? तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। तो जो आर्थिक सलाहकार परिषद क्या है, एक गैर संवैधानिक, अस्थायी और स्वतंत्र निकाय है। क्या है एक? यह एक गैर संवैधानिक, आर्थिक सलाहकार जो परिषद है वो गैर संवैधानिक, अस्थायी और क्या है, एक स्वतंत्र निकाय है। ठीक है, जो सरकार को और खासकर प्रधानमंत्री को सलाह देती है। आर्थिक सलाहकार परिषद किसको सलाह देती है? अधिकतर प्रधानमंत्री को सलाह देती है। यह एक गैर संवैधानिक, अस्थायी और स्वतंत्र परिषद है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें सुधारों की सिफारिश करने के लिए मालेगाम समिति गठन किया गया था? किसमें सुधारों की सिफारिश करने के लिए मालेगाम समिति का गठन किया गया था? तो दिए गए विकल्पों में से जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन ए, प्राथमिक बाजार में सुधारों के लिए मालेगाम समिति का गठन किया गया था। ठीक है, प्राथमिक पूंजी बाजार में जो सुधार थी, सुधार करने थे उनकी सिफारिश के लिए जो है मालेगाम समिति का गठन किया गया था। इसका गठन जो किया गया था वो किया गया था आपका सेबी के द्वारा। ठीक है, सेबी के द्वारा जो है मालेगाम समिति का गठन किया गया था। इस, ये जो समिति है इसने 1995 में अपनी रिपोर्ट दी थी। कब दी थी? 1995 में अपनी रिपोर्ट दी थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी समिति प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से संबंधित है? प्रत्यक्ष निवेशी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से संबंधित है। तो दिए गए विकल्पों में से जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, एन के सिंह समिति। ठीक है, एन के सिंह समिति, एन के सिंह समिति जो है वह प्रत्यक्ष रूप से विदेशी निवेश से संबंधित है। एन के सिंह समिति जो है प्रत्यक्ष रूप से विदेशी निवेश से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने 100% या 100% वित्तीय समावेशन की घोषणा की है? भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने 100% वित्तीय समावेशन की घोषणा की है? तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर रहेगा ऑप्शन ए, पुडुचेरी। ठीक है, पुडुचेरी ने 100% वित्तीय समावेशन की घोषणा की है। वित्तीय समावेशन का उद्देश्य क्या है? अधिकांश ग्रामीणों को वित्तीय और बैंकिंग सेवाओं से नेट में लाने का लक्ष्य है। अगला प्रश्न है, न्यूनतम मजदूर अधिनियम कब पारित हुआ? न्यूनतम मजदूर अधिनियम कब पारित हुआ? तो न्यूनतम मजदूर अधिनियम जो है वो पारित किया गया था आपका 1948 में। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। न्यूनतम न्यूनतम मजदूर या फिर न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 में पारित हुआ, लागू हुआ था। यह नियम कुशल तथा अकुशल श्रमिकों को दी जाने वाली मजदूरी का निर्धारण करता है। क्या करता है ये? कुशल तथा अकुशल, कुशल तथा अकुशल मजदूरों को दी जाने वाली मजदूरी का निर्धारण करता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय निवेश की, राष्ट्रीय निवेश निधि की स्थापना कब हुई? तो राष्ट्रीय निवेश निधि की स्थापना कब हुई? राष्ट्रीय निवेश निधि की स्थापना जो की गई थी वो की गई थी 2007 में। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, प्रौद्योगिकी उन्नयन निधि योजना किससे संबंधित है? प्रौद्योगिकी उन्नयन निधि योजना किससे संबंधित है? तो जो प्रौद्योगिकी उन्नयन निधि योजना है वह उसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन सी, कपड़ा उद्योग से। प्रौद्योगिकी उन्नयन निधि योजना जो है कपड़ा उद्योग से संबंधित है। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए, कुछ कथन दिए गए हैं। बैंकिंग विभाग को अंक विभाग से मुद्रा मिलती है। पहला कथन क्या है? बैंकिंग विभाग को अंक विभाग से मुद्रा मिलती है। सरकार मुद्रा को परिसंरच परिसंचरण में डालती है। केंद्र सरकार अपने बजट में घाटे को शामिल करती है। सरकार आरबीआई के बैंकिंग विभाग को ट्रेजरी बिल बेचती है। उपरोक्त कार्यों का सही क्रम क्या है? इसको आपको सही क्रम में जमाना है दिए गए कूट के आधार पे। तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, तीन चार एक दो, इसका जो सही क्रम रहेगा वो रहेगा आपका केंद्र सरकार अपने बजट में घाटे को शामिल करती है, पहला आएगा। फिर आएगा आपका सरकार आरबीआई के बैंकिंग विभाग को ट्रेजरी बिल बेच, बेचती है, ऑप्शन, फिर उसके बाद चौथा विकल्प आएगा। फिर आएगा अगला जो रहेगा बैंकिंग विभाग को अंक विभाग से मुद्रा मिलती है, ठीक है, तीसरे नंबर पर रहेगा। फिर चौथे नंबर पे सरकार मुद्रा को परिसंचरण में डालती है, ये इसका सही क्रम रहेगा, ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित निकाय में कौन सा राष्ट्रीय सहकारी विपणन संघ को क्रेडिट सीमा अधिकृत करता है? निम्नलिखित निकाय में कौन सा राष्ट्रीय सहकारी विपणन संघ को क्रेडिट सीमा अधिकृत करता है? तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन सी, नाबार्ड। ठीक है, नाबार्ड जो है राष्ट्रीय सहकारी विपणन संघ को क्रेडिट सीमा अधिकृत करता है। नाबार्ड को हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। ठीक है, अब यह क्या है, एक राष्ट्रीय सहकारी विपणन संघ को क्रेडिट सीमा अधिकृत करता है। इसकी स्थापना कब की गई थी? नाबार्ड की जो स्थापना है वो की गई थी आपका उन्नीस सौ बयासी में। ठीक है, अगला प्रश्न है, समय समय पर निम्नलिखित निकाय में से कौन सा भारत में विदेशी मुद्रा के संदर्भ में एक्सचेंज कंट्रोल मैनुअल प्रकाशित करता है? समय समय पर निम्नलिखित निकाय में से कौन सा भारत में विदेशी मुद्रा के संबंध में एक्सचेंज कंट्रोल मैनुअल प्रकाशित करता है? तो भारत में जो है विदेशी मुद्रा के संबंध में एक्सचेंज कंट्रोल मैनुअल का प्रकाशन जो है आरबीआई के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा, आरबीआई के द्वारा किया जाता है। एक्सचेंज कंट्रोल मैनुअल जो है आरबीआई के द्वारा जारी किया जाता है। अगला प्रश्न है, फोर्ड फाउंडेशन की सहायता से निम्नलिखित कार्यक्रमों में से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया था? फोर्ड फाउंडेशन की सहायता से कौन सा कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था? तो दिए गए विकल्पों में से जो सही विकल्प रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन बी। ठीक है, फोर्ड फाउंडेशन की सहायता से गहन कृषि विकास कार्यक्रम, गहन कृषि विकास कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था। ये क्या था? कृषि के क्षेत्र में भारत सरकार का पहला प्रमुख उद्योग था। इसकी शुरुआत, इसकी जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी। ठीक है, फोर्ड फाउंडेशन की सहायता से हुई थी। फोर्ड फाउंडेशन, फाउंडेशन की सहायता से उन्नीस सौ इकसठ में गहन कृषि विकास कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी सरकारी कंपनी का प्राइवेटीकरण या प्राइवेटाइजेशन सबसे पहले हुआ? कौन सी सरकारी कंपनी का प्राइवेटाइजेशन सबसे पहले हुआ था? तो दिए गए विकल्पों में से जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन सी, मारुति उद्योग लिमिटेड। ठीक है, मारुति उद्योग लिमिटेड का सबसे पहले प्राइवेटाइजेशन हुआ था। दिए गए विकल्पों में से ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। अब इसका प्राइवेटाइजेशन कब हुआ था ये भी आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा। तो मारुति उद्योग लिमिटेड क्या है, एक भारत की विख्यात कार कंपनी है, आपको पता ही होगा मारुति सुजुकी जो कार बनाती है भारत में। तो इसका जो प्राइवेटाइजेशन हुआ था वो हुआ था आपका उन्नीस सौ इक्यासी में। ठीक है, सबसे पहले मारुति मारुति उद्योग लिमिटेड का प्राइवेटाइजेशन हुआ था भारत में उन्नीस सौ इक्यासी में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित समितियों में से किसकी सिफारिश पर स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में पुनर्गठन किया गया?
किसकी सिफारिश पर स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में पुनर्गठन किया गया? तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर रहेगा हमारा ऑप्शन बी, राधा कृष्ण समिति। ठीक है, राधा कृष्ण समिति की सिफारिश पर स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में पुनर्गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वित्तीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 में निर्धारित नहीं किया गया था? निम्नलिखित में से कौन सा वित्तीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 में निर्धारित नहीं किया गया था? तो दिए गए विकल्पों में से सही रहेगा आपका ऑप्शन बी, प्राथमिक घाटे का उन्मूलन। ठीक है, प्राथमिक घाटे का उन्मूलन। वित्तीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम जो है कब पारित हुआ था? 2003 में पारित हुआ था। वित्तीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 में पारित हुआ। इसका उद्देश्य राजकोषीय घाटे को खत्म करना था। हालांकि 2007-8 में इसकी जो आर्थिक मंदी के कारण यह जो है असफल हो गया था। तो हमारा प्रश्न था कि कौन सा वित्तीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 में निर्धारित नहीं किया गया था? तो प्राथमिक घाटे का उन्मूलन जो है इसमें निर्धारित नहीं किया गया था। बाकी राजस्व घाटे का उन्मूलन कुछ स्थितियों को छोड़कर आरबीआई से केंद्र सरकार द्वारा गैर उधार लेना, सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में किसी वित्तीय वर्ष में सरकारी गारंटी को ठीक करना, ये सारे जो है उद्देश्य शामिल किए गए थे। अगला प्रश्न है, भारत में नोट छपाई की जगह निम्नलिखित में कहाँ है? नोट छपाई की जगह कहाँ है? तो दिए गए विकल्पों में से जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, एक, दो, तीन और पाँच। तो भारत में नोट छपाई की जगह है नासिक में, होशंगाबाद में, हैदराबाद में और देवास में। औरंगाबाद में नोट छपाई की जगह नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। कथन दिए गए हैं कि आ, पहला कथन है, संकेतक योजना मिश्रित अर्थव्यवस्था की विशेषता है। संकेतक योजना मिश्रित अर्थव्यवस्था की विशेषता है। परिप्रेक्ष्य योजना समाजवादी देशों द्वारा उपयोग की जाती है, जहां योजना के प्रत्येक पहलू को राज्य द्वारा नियंत्रित किया जाता है। संकेतक योजना मिश्रित अर्थव्यवस्था की एक विशेषता है, यह कथन सत्य है। परिप्रेक्ष्य योजना समाजवादी देशों द्वारा उपयोग की जाती है, जहां योजना के प्रत्येक पहलू को राज्य द्वारा नियंत्रित किया जाता है, यह जो है कथन गलत है। इस तरीके से जो हमारा सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, केवल एक जो है सत्य है। ठीक है, संकेतक योजना जिसे आमतौर पर कुछ विशिष्ट लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए कुछ व्यापक सिद्धांतों और दिशा निर्देशों को आगे बढ़, आगे बढ़ाती है। संकेतक योजना क्या होती है? एक फ्लेक्सिबल रहती है। यह मिश्रित अर्थव्यवस्था के लिए काफ़ी ज़रूरी रहता है और इसमें सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्र में मौजूद रहते हैं। समाजवादी देशों द्वारा व्यापक या अनिवार्य योजना का उपयोग किया जाता है और योजना के प्रत्येक पहलू को राज्य द्वारा नियंत्रित किया जाता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, परिप्रेक्ष्य योजना में पंद्रह, बीस, पच्चीस वर्ष की अवधि के लिए जो है एक लॉन्ग टर्म योजनाएं लाई जाती है। हालांकि ये पाँच से सात साल की योजनाओं की अवधि में मतलब इसको तोड़कर परिप्रेक्ष्य योजना का जो उद्देश्य हासिल किया जा सकता है। तो दूसरा कथन जो है गलत है। पहला कथन जो है सही है कि संकेतक योजना मिश्रित अर्थव्यवस्था की एक विशेषता है। अगला प्रश्न है, हेडलाइन मुद्रास्फीति को मापने के लिए भारत सरकार के निम्नलिखित मूल्य सूचकांकों में कौन सा माना जाता है? हेडलाइन मुद्रास्फीति को मापने के लिए भारत सरकार के निम्नलिखित मूल्य सूचकांकों में कौन सा माना जाता है? तो दिए गए विकल्पों में से हमारा जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी, डब्ल्यू पी आई। ठीक है, डब्ल्यू पी आई इसका फुल फॉर्म होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स। ठीक है, होलसेल प्राइस इंडेक्स। हेडलाइन मुद्रास्फीति को मापने के लिए भारत में डब्ल्यू पी आई या होलसेल प्राइस इंडेक्स का जो है यूज़ किया जाता है, जिसको हिंदी में कहते हैं थोक मूल्य सूचकांक। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र किस देश में है? अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान किस देश में है? तो अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र जो है वह है आपका ऑप्शन बी, इसका सही उत्तर रहेगा फिलीपींस में। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र फिलीपींस में स्थित है। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। इसकी स्थापना जो है की गई थी 1960 में। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र की स्थापना 1960 में फिलीपींस में की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में स्थापना वर्ष के आधार पर सही क्रम किसका है? स्थापना वर्ष के आधार पर सही क्रम किसका है? तो स्थापना वर्ष के आधार पर जो सही क्रम रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन डी, आरबीआई। ठीक है, अब इनके स्थापना वर्ष जान लेते हैं। तो सबसे जो पहला है आरबीआई। आरबीआई का स्थापना वर्ष है आपका 1935 में आरबीआई की स्थापना की गई थी। दूसरा है आईएफसीआई, आईएफसीआई की स्थापना की गई थी 1948 में। अगला है आईसीआईसीआई। ठीक है, तीसरा है आईसीआईसीआई, इसकी स्थापना की गई थी 1955 में। फिर अगला है एसबीआई, एसबीआई की स्थापना की गई थी 1955 में, लेकिन ये January में हुआ था या जुलाई में हुआ था। ठीक, उसके बाद है यूटीआई, तो यूटीआई की स्थापना की गई थी 1964 में। फिर उसके बाद है नाबार्ड। ठीक है, नाबार्ड, नाबार्ड की स्थापना की गई थी 1982 में। इस तरीके से हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने पहली बार किसान क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया था? सबसे पहले किसने किसान क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया था? तो दिए गए विकल्पों में से ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा, नाबार्ड। ठीक है, नाबार्ड ने सबसे पहले किसान क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस समस्या से निपटने के लिए नेहरू रोजगार योजना शुरू की गई थी? किस समस्या से निपटने के लिए नेहरू रोजगार जो योजना है वो शुरू की गई थी? तो शहरी गरीबी से निपटने के लिए, शहरी गरीबी से निपटने के लिए नेहरू रोजगार योजना शुरू की गई थी। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, एम थ्री, एम थ्री सभी मनी स्टॉक उपायों के बीच सबसे महत्वपूर्ण घटक है। एम थ्री का सामान्य नाम क्या है? एम थ्री का सामान्य नाम पूछ रहा है आपसे, तो एम थ्री का सामान्य नाम क्या है? एम थ्री का सामान्य नाम है व्यापक मुद्रा। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। एम थ्री का सामान्य नाम होता है व्यापक मुद्रा। अगला प्रश्न है, बैंकिंग सेवा भर्ती बोर्ड की स्थापना। बैंकिंग सेवा भर्ती बोर्ड की स्थापना 2003 में किस समिति की सिफारिशों पर की गई थी? तो बैंकिंग सेवा भर्ती बोर्ड की स्थापना जो है आपकी नरसिंहन समिति की जो है सिफारिश पर की गई थी। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। नरसिम्हन की अध्यक्षता में नरसिंह समिति या फिर जिसको वित्तीय क्षेत्र सुधार समिति भी कहा जाता है, ठीक है, इसकी स्थापना की गई थी। इस समिति की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अंठानवे में। इस समिति ने रिपोर्ट दिया था 2003 में। इनकी सिफारिशों पर बैंकिंग सेवा भर्ती बोर्ड की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है कि किरीट पारिख समिति किससे संबंधित है? किरीट पारिख समिति किससे संबंधित है? तो किरीट पारिख जो समिति है वह है आपका तेल मूल्य सुधार से संबंधित है, ठीक है, किरीट पारिख समिति तेल मूल्य सुधार से संबंधित है। अगला प्रश्न है, आर्थिक उदारीकरण की दिशा में, आर्थिक उदारीकरण की दिशा में देश को लेते हुए निम्नलिखित में से कौन सा सरकार का पहला कदम था? आर्थिक उदारीकरण की दिशा में देश को लेते हुए निम्नलिखित में से कौन सा सरकार का पहला कदम था? तो दिए गए विकल्पों में से जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए, औद्योगिक लाइसेंस नीति में पर्याप्त परिवर्तन किए थे। औद्योगिक लाइसेंस नीति में पर्याप्त परिवर्तन किए थे। यह क्या है? भारतीय उदारीकरण, भारत में आर्थिक उदारीकरण जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू हुआ था, ठीक है, जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक उदारीकरण का जो है शुरुआत हुई थी। इसके तहत औद्योगिक लाइसेंस नीति में पर्याप्त परिवर्तन किए गए थे। यह जो है पहला कदम था। अगला प्रश्न है, भारत में महिलाओं के लिए पूर्ण रोजगार और आत्मनिर्भरता प्रदान करने के लिए बनाए गए संगठन का नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? भारत में महिलाओं के लिए पूर्ण रोजगार और आत्मनिर्भरता प्रदान करने के लिए बनाए गए संगठन का नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर रहेगा आप, आपका ऑप्शन बी, सेवा, ठीक है, एस ई डब्ल्यू ए जिसको कहते हैं। इसका फुल फॉर्म रहेगा आपका self employed women's, self employed women's association, ठीक है, सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन्स एसोसिएशन सेवा। भारत में महिलाओं के लिए पूर्ण रोजगार और आत्मनिर्भरता प्रदान करने के लिए बनाए गए संगठन का नाम था सेवा, जिसका फुल फॉर्म होता है सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन्स एसोसिएशन, ठीक है। ये कम आय वाली और स्वतंत्र रूप से कार्यरत महिलाओं के अधिकारों का संगठन है। इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी और इसका जो स्थापना है वो किया था, उस, उसको किया था एला भट्ट ने, ठीक, एला भट्ट ने किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, इससे पहले आपसे कुछ कहना चाहूँगा मैं कि अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगर अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लाने वाले हैं। सभी परीक्षाओं की दृष्टि से MCQ सीरीज़ लाएंगे और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के प्रश्नों का संग्रह आपके लिए लाने वाले हैं। फूड इंस्पेक्टर का भी सीरीज़ हम लेकर आ चुके हैं। यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस मिल जाएंगे, वहां जाकर भी आप उन प्रश्न वो सीरीज़ देख सकते हैं और अपने परीक्षा की तैयारी और अच्छे से कर सकते हैं। तो देख बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित सूचकांक में कौन सा त्रैमासिक आधार पर उपलब्ध है? त्रैमासिक आधार पर कौन सा सूचकांक उपलब्ध है? तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन डी, जीडीपी अस्फीति कारक जो है त्रैमासिक आधार पर आपको उपलब्ध रहता है। अगला प्रश्न है, ऑटोमोबाइल उद्योग के कारण किस शहर को डेट्रॉइट ऑफ इंडिया कहा जाता है? डेट्रॉइट ऑफ इंडिया, ऑटोमोबाइल उद्योग के कारण किस शहर को डेट्रॉइट ऑफ इंडिया कहा जाता है? ठीक है, इंडिया का डेट्रॉइट किस शहर को कहा जाता है? तो दिए गए विकल्पों में से ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा, चेन्नई। चेन्नई को जो है ऑटोमोबाइल उद्योग के कारण डेट्रॉइट ऑफ इंडिया कहा जाता है। अब डेट्रॉइट क्या है? तो डेट्रॉइट जो है एक मिशिगन का एक शहर है। कहाँ का? मिशिगन। मिशिगन नामक एक कंट्री है, वहाँ का एक शहर है जहाँ अनेक ऑटोमोबाइल उद्योग है। भारत में चेन्नई चेन्नई में मुख्यतः ऑटोमोबाइल उद्योग सबसे ज़्यादा है, इसी कारण चेन्नई को डेट्रॉइट ऑफ इंडिया कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दरों में कौन सी दर पर भारतीय रिजर्व बैंक अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को ऋण प्रदान करता है? कौन सी दर पर भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है, आरबीआई अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को ऋण प्रदान करता है? तो दिए गए विकल्पों में से हमारा सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी, बैंक दर पर। ठीक है, repo rate, reserve repo rate, credit दर, इन सब पर नहीं बल्कि बैंक रेट या फिर बैंक दर पर जो है आरबीआई अनुसूचित अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को ऋण प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, भारत में प्राकृतिक रबर के उत्पादन पर निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। प्राकृतिक रबर के उत्पादन पर निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। तो कथन है, भारत में रबर बागान केरल और तमिलनाडु राज्यों तक ही सीमित हैं। भारत में रबर बागान केरल और तमिलनाडु तमिलनाडु राज्यों तक ही सीमित हैं। अब तक भारत दुनिया में प्राकृतिक रबर का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो दिए गए विकल्पों में से कौन सा सही है? तो दिए गए विकल्पों में से दोनों सही नहीं है, इसलिए हमारा ऑप्शन डी सही रहेगा। ठीक है, इनमें से कोई नहीं, दोनों कथन असत्य हैं। अब क्यों असत्य हैं? क्योंकि भारत में रबर का उत्पादन कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी होता है। ठीक है, केरल और तमिलनाडु के अलावा कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी होता है। और दुनिया में रबर का सबसे बड़ा उत्पादक जो देश है वह है आपका थाईलैंड। ठीक है, रबर का सबसे बड़ा उत्पादक देश थाईलैंड है। अगला प्रश्न है, कोर मुद्रास्फीति सामान्य मुद्रास्फीति से क्यों अलग है? कोर मुद्रास्फीति सामान्य मुद्रास्फीति से क्यों अलग है? तो जो कोर मुद्रास्फीति है वो वस्तुओं के विशेष हिस्से की मुद्रास्फीति दर है। ठीक है, क्या है कोर मुद्रास्फीति? वस्तुओं के विशेष हिस्से की मुद्रास्फीति दर है, इस कारण वो अन्य मुद्रास्फीति से भिन्न है। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। कोर मुद्रास्फीति क्या होते हैं? मेनली ये ऊर्जा या फिर खाने की जो वस्तुएं हैं, एनर्जी और फूड अवेलेबिलिटी या फिर इन सब की मुद्रास्फीति होती है। इस मुद्रास्फीति का जो साधारण मुद्रास्फीति से अच्छा सूचक होता है, ठीक है, इसलिए इसको बाकी से अलग रखा जाता है। अगला प्रश्न है, पूरे देश के आय और व्यय का पूरा ब्यौरा जिसे बजट कहा जाएगा। पूरे देश के देश के पूरे आय और व्यय का पूरा ब्यौरा जिसे बजट कहा जाएगा संसद के समस्त पेश करना होगा। यह संविधान के किस अनुच्छेद में लिखा हुआ है? अर्थात बजट के बारे में किस जो है अनुच्छेद में बताया गया है, इस ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद 112 में जो है इसके बारे में चर्चा किया गया है कि देश के पूरे आय और व्यय का पूरा ब्यौरा जिसे बजट कहा जाएगा संसद के समस्त पेश करना होगा। इसके बारे में अनुच्छेद 112 में कहा गया है। ठीक है, बजट का वर्णन है, बजट में देश के आय और व्यय का पूरा ब्यौरा होता है, बजट संसद के समक्ष पेश किया जाता है। स्वतंत्र भारत का प्रथम केंद्रीय बजट कब प्रस्तुत हुआ था? तो स्वतंत्र भारत का प्रथम केंद्रीय बजट प्रस्तुत हुआ था आपका 26 नवंबर 1947 को। ठीक है, और किसने प्रेजेंट किया था ये आप हमको कमेंट करके बताइएगा कि स्वतंत्र भारत का प्रथम केंद्रीय बजट 26 नवंबर 1947 को किसने संसद के समक्ष प्रस्तुत किया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अवस्था में राज्य की आर्थिक गतिविधि धीमी होती है लेकिन मजदूरी और कीमतें लगातार बढ़ती रहती है? किस अवस्था में राज्य की आर्थिक गतिविधि धीमी होती है लेकिन मजदूरी और कीमतें लगातार बढ़ती रहती हैं? तो दिए गए विकल्पों में से ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा, अस्फीति। ठीक है, अस्फीति। स्टैगफ्लेशन में राज्य में जो है स्टैगफ्लेशन जिसको कहते हैं इंग्लिश में अस्फीति, इसमें क्या होता है, राज्य में मंदी जारी रहती है लेकिन कीमत लगातार बढ़ती रहती है। इसे हिंदी में मुद्रास्फीति कहते हैं या फिर मुद्रास्फीति जनित मंदी भी कहा जाता है। इसमें बेरोजगारी की दर भी काफ़ी ज़्यादा रहती है। अगला प्रश्न है, ओल्टस किससे संबंधित है? ओल्टास किससे संबंधित है? तो दिए गए विकल्पों में से जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा option B, income tax department से। ओल्टास जो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से संबंधित होता है। ठीक है, इसकी शुरुआत कब की गई थी? इसकी शुरुआत की गई थी अप्रैल 2004 में। ओल्टास की शुरुआत की गई थी अप्रैल 2004 में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रूपों में से किसे किसमें विशेष ड्राइंग राइट्स एचडीआर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा को उसकी मुद्रा के रूप में रखा जाता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, बही खाता प्रवेश को जो है विशेष ड्राइंग राइट्स या फिर एचडीआर जिसको कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा को उसकी मुद्रा के रूप में रखा जाता है। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे कम जनसंख्या घनत्व किस प्रदेश का है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे कम जनसंख्या घनत्व किस प्रदेश का है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व जो है सबसे कम किस प्रदेश का है? तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन बी, अरुणाचल प्रदेश में जो है सबसे कम जनसंख्या घनत्व है। बात करें पूरे भारत की तो 2011 की जनगणना के अनुसार पूरे भारत का जो जनसंख्या घनत्व था वो था 382, 382, ठीक है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व था आपका हाईएस्ट, ठीक है, इस निशान से आप समझ जाइएगा कि हाईएस्ट बता रहे हैं, हाईएस्ट था दिल्ली का, ठीक है, और ये था आपका एक ग्यारह हज़ार दो सौ संतानवे, ठीक है, ग्यारह हज़ार दो सौ संतानवे। दो हज़ार ग्यारह की जन, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार पूरे भारत का जो जनसंख्या घनत्व था वो था तीन सौ बयासी, सबसे ज़्यादा था दिल्ली का ग्यारह हज़ार दो सौ संतानवे और सबसे कम था अरुणाचल प्रदेश का, सबसे कम अरुणाचल प्रदेश का कितना था सत्रह। अगला प्रश्न है, अति लघु, लघु और मध्यम, अति लघु, लघु और मध्यम उद्यम एक्ट कब पारित हुआ? अति लघु, लघु और मध्यम एक्ट कब पारित हुआ? ठीक है, जिसको एम सेड कहते हैं, एम सेड एक्ट, यह पारित हुआ था आपका 2006 में। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। ठीक है, भारतीय सरकार ने अति लघु, लघु और मध्यम उद्योग की परिभाषा के लिए 2006 में एम सेड एक्ट पारित किया था। इस तरीके से हमने अर्थव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों के उत्तर देखे। इसका अगला, अगला सीरीज भी हम जल्द ही लेकर आएंगे, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। अपनी परीक्षा की तैयारी बहुत अच्छे से कीजिए। ऑल द बेस्ट आप सभी को, जिन्होंने भी अभी पीएससी का एग्जाम अटेम्प्ट कर रहे हैं उन सभी को। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।